हेलो बच्चो आज मैं एक और नई आक्टिविटी लेके आई हूँ काफी इंट्रेस्टिंग आक्टिविटी है जिससे हम अक्षरों को पहचानना सीखेंगे क्या लिका है सही वर्ण की बूंद में रंग भरो यहाँ पर मैंने देख सकते हो आप मैंने इस पेज को छे भागों में भाग किया है पेरिंस मैंने यहाँ पर इस पेज को छे हिसों में बाटा है हर एक हिस्से में एक बादल बना रहा है और उसके नीचे कई बूंदे बादल के नीचे कई बूंदे हैं बादल में मैंने अक्षर लिखा है और बूंदों में मैंने कई प्रकार के अक्षर लिखे कुछ सेम, कुछ अलग बच्चों को क्या करना है बादल में जो अक्षर है उसी अक्षर में रंग भरना है कैसे मैं करके दिखाती हूँ मैंने यहाँ पर sky blue color लिया है light blue बच्चे कोई भी color ले सकते हैं क यहाँ पर हम सिर्फ क में रंग भरेंगे और किसी अक्षर में नहीं यह क है तो इसमें हम रंग भरेंगे ठीके ग इसमें नहीं भरेंगे द इसमें भी नहीं क जी हाँ इसमें भी हम रंग भरेंगे क हमें बादल से अक्षर को मैच करना है बादल वाले अक्षर में ही हमें रंग भरना है इस तरह से ठीके यहाँ पर देखिए च है तो हमें सिर्फ च में रंग भरना है चकषर को पहचानो रंग भरो पेरेंस बच्चों को ऐसे वर्कशीट बना के दे दे और उन्हें बता दे क्या करना है बच्चों को खुद से आइडेंटिफाय करना दे इससे बच्चों को काफी मदद होगी बच्चे काफी जल्दी सीखेंगे क्योंकि यह activities काफी interesting होती है बच्चे यह सब activities से जल्दी-जल्दी सीख जाते हैं ख, तो ख, हमें सिर्फ ख में रंग भरना है बाद में बच्चे बादल में भी रंग भर सकते हैं लेकिन सिर्फ जो अक्षर सेम है छ, सिर्फ सेम अक्षर में ही रंग भरे किसी अन्य अक्षर में, किसी डिफरेंट अक्षर में रंग ना भरे। वरना वो गलत हो जाएगा। ठीक है। आगे कौन सा है गः। तो हम सिर्फ गः में रंग भरेंगे। गः को खोजो और रंग भरो। जैसे कि मैंने किया है ज़। सिर्फ ज में रंग भरेंगे ज़ को खोजो और रंग भरो मैंने हाप ब्लू कलर नीले रंग का इस्तमाल इसले किया है क्योंकि बादल बलू है और मैमने यहां पर मैंने नीले रंग का प्रेयोग किया है ठीक है यह activity काफी इंट्रेस्टिंग है काफी जल्दी यह वर्क शीट बनाना भी टफ नहीं है और बच्चों के लिए भी काफी आसान है तो इसे आप अच्छे से करिए घर पर और मज़े किजिए students see you in the next class with a new worksheet तब तक के लिए घर पर रहिए सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान रखिए बच्चों see you students bye bye take care